हलो स्टूडेंट्स स्वागे तो दसदे यूट्यूब चैनल पेरी स्टेडी ऑनलाइन थे आज गोज अपना टॉपिक है सर्फेस एरिया और वॉल्यूम क्लास एट्स एक्सरसाइज अपने को 16.1 अपना फर्स्ट क्वेस्टन है आपना एक साइट गिवन है क्यूब दी 9.5 सेंटिमेटर अपनों स्टार्ट कर देए सब तो पहला अपनों साइट गिवन है देट इस एक्वेल टू 9.5 सेंटिमेटर मैं साइट दों की लेट कर लें अपने कोल ए है A is equal to 9.5 cm सब तो पहला आपा find कर दे है CSA of cube अपा पहला explanation कर चुक है CSA की होंदा है Only 4 sides होंदी है So CSA of cube is equal to 4 A square जब तो अपा किया है A square नो 4 नो multiply करांगे That is equal to CSA of cube So value put कर दे है 4.5 Sorry 4 into 9.5 into की आगया 9.5 होड़े नो आपा ही करने है multiply करने है जब आपा multiply करांगे तो अपना की आजेगा आंसर आजेगा आपा लिखांगे 95 by 10 into की आगया 95 by 10 होड़े नो cancel कार दे है 5 दे टेबल दे 19 थले किनना आगया अपने कोल 2 उपर किनना आया 19 थले आपने कोल किनना आया 2 2 तू जा 4 2 नड़ 2 कैंसल तो बख्की की बच्चा 9 into sorry 19 into 19 that is equal to 361 cm स्केर आपा 95 by 10 95 by 10 नो cancel करके किनना लिखे 19 by 2 into 19 by 2 2 नो 4 नड़ कैंसल करके 2 फिर 2 नड़ कैंसल करके आपा 1 बढ़ा था उसता होँ 19 into 19 किनना आगा 361 that is CSA of a cube next is second part TSA of a cube TSA of a cube is equal to 6 a square मतलब 6 अपने को scale हों दी है एक square दे रही है किनना होंदा है a square ता 6 दा किनना होगा 6 a square so 6 multiply by 9.5 into 9.5 ताहनो आपा की लेक सकते है 6 into 95 by 10 into 95 by 10 अगेन देखो उपर 5 या थले 0 है उपर 5 या थले 0 है तापा आपा इनू 5 दे table दे cancel कर सकते है so that is 19 that is 2 that again 19 and that is a 2 हों cancel हो रहा है देखो cancel की हो रहा है अपने को 2 दे table दे 6 ता किनना आगे अपने को 3 now 3 into 19 into 19 divide by 2 ताहनो जैपा इनू multiply करिये 361 into 3 ता अपने को किनना आगे 300 that is 1083 by 2 cm square that is equal to TSA of a cube last is the volume of cube last आपा पता करनी है volume of a cube volume of cube volume ता मतलब किनना है capacity किननी capacity है ते किननी कोई चीज़ पाई जा सकती है so that is equal to side multiply side multiply by sides so 9.5 multiply 9.5 multiply 9.5 हो 9.5 नो की लेख सकती है 95 by 10 95 by 10 into की आगे 95 by 10 अपने कोई आगे 95 by 10 95 by 10 95 by 10 जब आपा इनो multiply करिए तो उपर किनना हो गए main चीज़ तुसी की याद रखनी है unit ज़रूर लगाने है centimeter square area चाणगे मतलब CSA TSA विच ते volume च की आएगा centimeter cube जे question दे विच centimeter given है ता centimeter square ते centimeter cube use करांगे जे meter given है ता meter square ते meter cube use करांगे एस ही अपने को question number one इन्दे तिन पार्ट है एक पार्ट मैं solve करता बाकी दो पार्ट तुसी खुद solve कर सकते notebook दे उपर